Hello everyone, good evening to all of you. Welcome to my YouTube channel Commerce Room. This is Priya Dhamija here, your educator. तो स्टूडेंट्स, हम businessEconomics का टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं। एक लेक्चर आपको पहले मिल चुका है इंटरेस्ट के ऊपर, ठीक है। तो जिसमें हमने इंटरेस्ट क्या है, उसका बेसिक कॉन्सेप्ट है, वो सारा डिस्कस किया था और एक क्लासिकल थ्योरी जो है हमने डिस्कस की थी। तो जो क्लासिकल थ्योरी है जिसमें हमने पढ़ा था, स्टडी किया था supply of capital and demand for capital. तो सबसे पहले थोड़ा सा मैं अगर आपको रिवाइज करवाऊँ तो इंटरेस्ट क्या है। इंटरेस्ट जो आप मनी यूज़ करते हो किसी की, उस मनी को यूज़ करने के बदले में जो आप उसकी पेमेंट कर रहे हो, जो प्राइस पे कर रहे हो, वो क्या है, वो इंटरेस्ट है। देखो, आप कोई चीज़ किसी से लेके आते हो, उसका एक प्राइस होता है। उसी तरह से जब आप किसी से मनी लेते हो, उस मनी को यूज़ करते हो, कहीं प्रोडक्टिव पर्पज़ के लिए लगाते हो, तो उसके लिए आपको कुछ अमाउंट पे करना पड़ता है। वो प्राइस क्या है, उसको क्या बोलते हैं, इंटरेस्ट बोलते हैं, ठीक है। तो क्लासिकल थ्योरी हमने किया था, आज हम आगे करने वाले हैं Neoclassical theory, loanable funds, जिसको थ्योरी भी बोला जाता है। तो शुरू करते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारी नई थ्योरी है जो Loanable Funds theory. तो स्टूडेंट्स देखो, ये थ्योरी क्या कहती है। इस थ्योरी के अकॉर्डिंग जो इंटरेस्ट होता है वो क्या होता है, इंटरेस्ट एक ऐसा प्राइस होता है जो कि इक्वेट करता है demand for and supply of loanable funds को। किसकी? Demand for and supply of loanable funds को। अब Loanable Funds क्या होते हैं? ये वो फंड्स होते हैं जो कि अवेलेबल होते हैं मार्केट में फॉर द लेंडिंग पर्पस। जिसके पास पैसा ज़्यादा है वो आपको प्रोवाइड करने के लिए रेडी है, अवेलेबल अमाउंट है जो वो। Loanable Funds की सप्लाई कितनी है, डिमांड कितनी है, जहाँ पे ये दोनों इक्वेट करेंगे वहाँ पे एक प्राइस डिटरमिन हो जाएगा जिसको हम इंटरेस्ट बोलते हैं। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है डिटरमिन किया जाता है demand for and supply of loanable funds. ये जो थ्योरी है ये कंसिडर करती है मॉनेटरी फैक्टर्स को भी, monetary factors like hoarding of money and bank credit along with the real factors like saving and investment. जो आपकी क्लासिकल थ्योरी है वो सिर्फ रियल फैक्टर्स को कंसिडर करती है, ये मॉनेटरी फैक्टर्स को भी कंसिडर करती है। तो ये जो थ्योरी है ये किसके ऊपर स्टडी करती है, ये हमें सिर्फ ये बताती है demand for and supply of loanable funds. जहाँ पे इक्वेट करेंगे वहाँ पे हमारा एक प्राइस डिटरमिन हो जाएगा जिसको हम क्या बोलते हैं, इंटरेस्ट बोलते हैं। ये दोनों फैक्टर्स को कंसिडर करता है, मॉनेटरी फैक्टर्स को भी करता है और रियल फैक्टर्स को भी कंसिडर करता है, ठीक है। तो चलिए आगे देख लेते हैं।
Supply of loanable funds क्या है? Supply of loanable funds है वो फोर फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जैसे आ गया आपके पास सेविंग, सेविंग होगी तभी तो लोग है जो वो आपको मार्केट में पैसा अवेल करवा पाएंगे ना, तभी तो वो Loanable Funds बन पाएंगे। तो सेविंग है जो वो सप्लाई का मेन सोर्स है, सेविंग सप्लाई का मेन सोर्स है। कौन से फंड्स का? Loanable Funds का। तो जो आपकी सेविंग है वो इफेक्ट होती है इंडिविजुअल सेक्टर के द्वारा, बिजनेस सेक्टर के द्वारा और गवर्नमेंट सेक्टर के द्वारा। इंडिविजुअल सेविंग क्या है? इंडिविजुअल सेविंग जो एक इंडिविजुअल की इनकम है और जो उसका एक्सपेंडिचर है, दोनों का जो डिफरेंस है वो क्या है? वो सेविंग है। जितना मैंने कमाया, जितना मैंने खर्चा कर दिया, दस हज़ार मैंने कमाया, आठ हज़ार बीच में से कंज्यूम कर लिया मैंने, तो बाकी मैंने कितना सेव किया? टू थाउजेंड सेव किया, तो वो मेरी क्या है? वो मेरी सेविंग है। तो रॉबिन्सन क्या कहते हैं कि जो करंट सेविंग है वो फंक्शन है प्रीवियस इनकम का। आज मैंने जो सेव किया है, जो मेरे पास टू थाउजेंड मेरे हाथ में सेविंग है, वो मेरी पिछली इनकम में से बचाया हुआ है, ठीक है। तो saving influence by income and rate of interest, दोनों के द्वारा इन्फ्लुएंस होती है। अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा है तभी मैं अपनी सेविंग ज़्यादा करूँगी, तभी मेरा, मेरे को फ़ायदा मिलेगा ना कि मैं आज अपने खर्चे को कंट्रोल करके अपनी सारी ज़रूरतों को लिमिटेड रख के मैं कुछ बचा सकूँ, अगर मुझे कुछ फ़ायदा दिखेगा तो, अगर मेरा रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा होगा तो, ठीक है। तो अगर मेरी इनकम भी ज़्यादा है, इनकम ज़्यादा है, खर्चे तो मेरे उतने हैं, इनकम मेरी बढ़ गई, तो उसके कारण भी मेरी सेविंग है जो वो इंक्रीज़ हो सकती है। तो ये दोनों के द्वारा इन्फ्लुएंस होता है, by income and rate of interest. तो जो इनकम है अगर हमारी कांस्टेंट रहती है, इनकम नहीं बढ़ती, इनकम मेरी उतनी है टेन थाउजेंड, लेकिन रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ गया, इसके कारण भी ज़्यादा सेविंग होगी। रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा हुआ है, कोई मुझे फ्री में बिना कुछ एफर्ट्स किए सिर्फ मेरा पैसा यूज़ करने से, यूज़ करने के बदले में मुझे ज़्यादा पैसे दे रहा है, तो मैं ज़्यादा बचा के उसको पैसा अपना क्या कर दूँगी, दे दूँगी, लेंड कर दूँगी, ठीक है। तो जो हमारा बिजनेस सेविंग है, ये कौन सी सेविंग है? Which are affected by the business firms. Business savings besides the other things are also affected by the rate of interest. Business saving भी बाकी फैक्टर्स के अलावा रेट ऑफ इंटरेस्ट के कारण इफेक्ट होती है। जितना ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा उतना ज़्यादा ग्रेटर अमाउंट सेविंग का होगा बिजनेस फर्म्स के द्वारा।
अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है तो सेविंग भी फिर कम ही होगी। अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है, कुछ बचा के कुछ मिलना ही नहीं है ज़्यादा, तो फिर आज अपनी विशेज़ को, अपनी नीड्स को लिमिटेड क्यों रखें, ठीक है। तो फिर हम आज ही इस पैसे को, इस टाइम को एंजॉय करते हैं। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट है इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। जितना ज़्यादा इंटरेस्ट होगा उतना ज़्यादा हमारी सेविंग होगी, ये कहते हैं। तो सप्लाई कर्व है जो वो slope upward to the right, जैसे जैसे इंटरेस्ट बढ़ेगा वैसे वैसे हमारी सेविंग भी बढ़ती जाएगी। ओके, नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास bank credit. Bank credit second source है सप्लाई ऑफ Loanable Funds के लिए, जो कि बैंक के द्वारा क्रिएट किया जाता है। जो मिनिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट है उसके ऊपर जो बैंक क्रेडिट है वो सारा का सारा इंटरेस्ट इलास्टिक होता है। क्या होता है? Interest elastic. इसका मतलब क्या है? Higher the rate of interest bank will give the more credit. जितना ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा उतना ही ज़्यादा बैंक आपको क्रेडिट देगा। On the contrary it low the rate of at low rate of interest bank will offer the little credit. Bank का फ़ायदा ही क्या है फिर, अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है तो फिर बैंक आपको क्रेडिट भी कम ही देंगे। ओके, नेक्स्ट आ जाती है हमारे पास डिसहोर्डिंग। देखो होर्डिंग क्या होती है। होर्डिंग का मतलब होता है जब कोई लार्ज क्वांटिटीज परचेज कर लेता है, जैसे स्पेकुलेटर्स होते हैं, ताकि उनको फ्यूचर में बेनिफिट मिल सके। जैसे कि गोल्ड, आज मान लो रेट कम हो रहा है तो मैंने ब्लक में परचेज करके रख लिया, ठीक है, तो ये क्या हो गया, मेरा होर्डिंग हो गया। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो अपने पास मनी रखने के बजाय मनी के फॉर्म में एसेट्स रखना पसंद करते हैं, एसेट्स की फॉर्म में मनी को रखते हैं, तो वो होता है हमारा होर्डिंग। और डिसहोर्डिंग क्या हो गया फिर, उन्हीं एसेट्स को ना रख के पैसे को रखना या पैसे को आगे फर्दर देना, ठीक है। तो ये हमारा थर्ड सोर्स है Loanable Funds का, डिसहोर्डिंग। डिसहोर्डिंग है जो पास्ट सेविंग से ही है, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि जो मनी है लोगों के द्वारा, जो मनी होर्डेड है किया गया लोगों के द्वारा, वो लोन, लोन पे दे दिया, पैसा रखा हुआ है ना उन्होंने, एसेट नहीं रखा, तो वो उन्होंने लोन पे दे दिया। तो hoarding may be defined as a people's desire to hoard the wealth in the form of money. Hoarding क्या होता है, लोगों की इच्छा कि वो अपने पास पैसे के बजाय वेल्थ को रखें। तो अगर हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट हाई होता है, लोग क्या करते हैं, पैसे को देना शुरू कर देते हैं, लेंड करना शुरू कर देते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, डिसहोर्डेड सेविंग। वो अपनी सेविंग को डिसहोर्डेड करना शुरू कर देते हैं, एसेट के फॉर्म में ना रख के उसको लेंड करना शुरू कर देते हैं।
उनको इसमें ज़्यादा फ़ायदा दिखता है। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है डिसइन्वेस्टमेंट। डिसइन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट मतलब कहीं पे पैसा लगाना, डिसइन्वेस्टमेंट कहीं पे पैसा ना लगाना। तो fourth source of supply of loanable funds क्या है? डिसइन्वेस्टमेंट। इसका मतलब क्या है? Non replacement of depreciated machine. जो हमने डेप्रिसिएशन मशीन को रिप्लेस करने के लिए पैसा इकट्ठा करके रखा है, उसको जो हम एनुअली डेप्रिसिएशन फंड में पैसा डालते रहते हैं, उसको बिजनेस फर्म इन्वेस्ट ना करके, ना करके किसी को लेंड कर दे। वो क्यों करेंगी ऐसा? क्योंकि उनको अब ऐसा लग रहा है कि ये पैसा हमारे पास एक्स्ट्रा पड़ा है, अभी अगर हम मशीन्स को ना भी रिप्लेस करेंगे तो हमारा काम चलेगा, इससे अच्छा है हम मार्केट से हायर रेट ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर फ्री में अर्निंग करें। रेट ऑफ इंटरेस्ट किसी को पैसा यूज़ करने के लिए तो देना, थोड़े टाइम के बाद आपके पास वापस तो आ ही जाना है, बढ़ के आएगा, कम होके नहीं आएगा। ठीक है, तो ये हो गई हमारी डिसइन्वेस्टमेंट। तो सप्लाई ऑफ Loanable Funds क्या है? S plus B plus D H plus D I, saving plus bank credit plus dishoarding plus disinvestment. Okay, I hope यहाँ तक क्लियर होगा आपको। नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास डिमांड फॉर Loanable Funds। हम डिमांड क्यों करते हैं इन Loanable Funds की? Demand for loanable funds made by three sectors. कौन कौन से हैं? Investment demand, consumption and hoarding. Investment के लिए मेन सोर्स माना जाता है डिमांड के लिए। अगर मान लो मेरे पास पैसा नहीं है, लेकिन मैं कहीं पे इन्वेस्ट करना चाहती हूँ, मैं बिजनेस करना चाहती हूँ, मुझे इन्वेस्टमेंट के लिए क्या चाहिए? पैसा चाहिए। मैं क्या डिमांड करूँगी? मनी डिमांड करूँगी। मैं ये कहूँगी कि मुझे कोई अपना पैसा यूज़ करने के लिए दे दे थोड़े टाइम के लिए, उसी पैसे को यूज़ करके मैं अर्निंग करके उसको ज़्यादा पैसे रिटर्न करूँगी। क्यों? मुझे क्या ज़रूरत है? क्योंकि मुझे इन्वेस्टमेंट करनी है इन्वेस्टमेंट के लिए। ठीक है, investment demand. The main source of the demand for loanable fund is the demand for money for the investment on the part of firms. Firms करती हैं ये इन्वेस्टमेंट्स। जितना कम रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा उतनी ज़्यादा डिमांड होगी इस सेक्टर में। अगर मुझे टू परसेंट पे मिल रहा है, मान लो टू परसेंट पे मुझे मिल रहा है, मुझे टू परसेंट ही एक्स्ट्रा पे करने हैं, तो मैं डिमांड टू लाख की करूँगी, मान लो टू लाख की करूँगी। अगर यही ये हो जाए फोर परसेंट या सिक्स परसेंट, तो टू की बजाय मैं कहूँगी कि मैं वन में ही गुजारा कर लूँगी।
ठीक है, तो इन्वेस्टमेंट का प्लान है जो मैं छोटा कर दूँगी। तो वो डिपेंड करता है कि रिस्क टेकर कौन कितना को है, ठीक है। ये ज़रूरी नहीं है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट अगर ज़्यादा होगा तो जो मेरा रिक्वायर्ड है मैं उसको लिमिटेड मिनिमम मिनिमम कर दूँगी, नहीं, डिपेंड ऑन the circumstances कि पर्सन कौन है लेने वाला। मैं तो अपनी बात कर रही हूँ ना कि अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा होगा तो मैं अपनी डिमांड कम कर दूँगी, ठीक है। या फिर ये हो सकता है कि अभी रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा चल रहा है तो थोड़ा टाइम मैं अपनी डिमांड को क्या कर दूँगी, पोस्टपोन कर दूँगी। लेकिन जो मेरी डिमांड है वो किसके कारण इफेक्ट हो रही है, वो रेट ऑफ इंटरेस्ट के कारण इफेक्ट हो रही है, ठीक है। जितना कम जो हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा उतनी ज़्यादा डिमांड होगी। ऑन the contrary जितना हायर रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा स्मॉलर ही हमारी डिमांड होगी इसके लिए। I hope यहाँ तक क्लियर होगा, कोई भी डाउट नहीं होगा, इजी सी थ्योरी है। नेक्स्ट आ जाती है consumption. When the consumption expenditure exceeds income, जब हमारे खर्चे हमारी इनकम से बढ़ जाते हैं, लोग क्या कर देते हैं, पैसे को बोरो करना शुरू कर देते हैं। प्राइवेट इंडिविजुअल और हाउस होल्ड है जो, वो डिमांड करते हैं फिर Loanable Funds की इस पर्पस के लिए। ज़्यादा डिमांड होगी Loanable Funds की अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होगा। On the other hand demand कम होगी अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा हाई होगा। आजकल सब कुछ इंस्टॉलमेंट पे मिल जाता है, ठीक है। मेरी इनकम कम है मान लो, लेकिन मुझे घर में एसी चाहिए, मुझे एलईडी चाहिए, मुझे नया मोबाइल फ़ोन चाहिए, सब कुछ मिल रहा है। लेकिन जब मेरी इनकम कम है, मैं खर्चे बढ़ाई जा रही हूँ अपने, तो उन खर्चों को पूरा कहाँ से करना है। मान लो मैंने फॉर एग्जांपल मैंने ले भी लिया इंस्टॉलमेंट पे, नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट मंथ भगवान ना करे ऐसा हो, अगर मान लो मेरी इनकम रुक जाती है, ठीक है, लेकिन जो इंस्टॉलमेंट जानी है वो तो जानी जानी है ना, वो तो नहीं रुक सकती, वो थोड़ी मेरी मजबूरी समझेंगे। तो फिर उसके लिए मुझे पैसा कहीं से बोरो करना पड़ेगा, ठीक है, लंबे टाइम के लिए। आज नहीं तो कल इनकम तो मेरी होनी है ना। तो एक टाइम के लिए जो मैंने इंस्टॉलमेंट लेके रखी है, जो मैंने खर्चा ऑलरेडी कर दिया है, उसकी भरपाई के लिए मुझे Loanable Funds की डिमांड करनी पड़ेगी। That's it. Okay, I hope यहाँ तक आपको क्लियर होगा। नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास hoarding. Hoarding demand for loanable fund is made by those people also who want to hold it, जो अपने पास रखना चाहते हैं, ठीक है, वो डिमांड करते हैं। अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होगा तो वो डिमांड ज़्यादा करेंगे, ज़्यादा है तो वो कम करेंगे। फॉर एग्जांपल, मुझे गोल्ड ख़रीदना है, गोल्ड के प्राइसेस कम हो रहे हैं मार्केट को ध्यान में रखते हुए, मान लो ऐसी एक्सपेक्टेशंस हैं कि बहुत ज़्यादा हाई रेट पे जाने वाला है गोल्ड। आज अगर मेरे पास पैसे कम भी है ना, कहीं पे कहीं से मैं टू परसेंट पे थ्री परसेंट पे उठा के पैसा बोरो करके गोल्ड में इन्वेस्ट कर दूँ। मैंने थ्री परसेंट जानबूझ के ले लिया, डिमांड करी, किस लिए? क्योंकि मैं होल्ड करना चाहती थी, गोल्ड को परचेज करके अपने पास रखना चाहती थी। और मान लो मेरी एक्सपेक्टेशन सही हो भी जाती है, प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए गोल्ड के, मैंने कमा कितना लिया? टेन परसेंट, ठीक है, टेन परसेंट का मेरा फ़ायदा हो गया। अगर टू थ्री परसेंट मैंने लगा भी दिया तभी भी मेरे पास छः से सात परसेंट तक, आठ परसेंट तक बचता है। तो ये लोगों की थिंकिंग है कि वो किस पर्पज़ के लिए और क्यों परचेज, क्यों ख़रीदना चाहते हैं, क्यों डिमांड कर रहे हैं। तो ये मेन तीन सेक्टर थे जो कि हमारे Loanable Funds को डिमांड करते हैं। अब देख लेते हैं ये थ्योरी के अकॉर्डिंग जो हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो कैसे डिटरमिन किया जाता है। Let's see कि डिटरमिन कैसे होता है रेट ऑफ इंटरेस्ट। देखो, जहाँ पे डिमांड फॉर Loanable Funds और supply for supply of loanable funds equate करते हैं, वहाँ पे हमारा क्या हो जाता है, रेट डिटरमिन हो जाता है। नेट इन्वेस्टमेंट कह लो, डिमांड क्यों करते हैं हम? इन्वेस्टमेंट के लिए, होर्डिंग के लिए। और सप्लाई कहाँ से होती है? सप्लाई मेन आती है हमारे पास सेविंग से, बैंक क्रेडिट से, ठीक है, बाकी और फैक्टर जो हमने स्टडी किए हैं वो। तो ये इक्वेशन हमें बताती है, इंडिकेट करती है इक्विलिब्रियम रेट ऑफ इंटरेस्ट, जहाँ पे इन्वेस्टमेंट और नेट होल्डिंग जो है हमारी इक्वल हो जाती है, उसको हम उस प्राइस को, उस पॉइंट को क्या बोलते हैं, हमारा डिटरमिन हो गया इंटरेस्ट रेट। ओके, ये देखो जहाँ पे हमारा जो, एक minute, demand for and supply of, ठीक है, जहाँ पे ये डिटरमिन हो रहे हैं वो हमारा रेट डिटरमिन हो रहा है। ठीक है, देखते हैं। देखो Loanable Funds एक्स एक्सिस पे है, rate of interest Y axis पे है, एस एस है जो हमारी सप्लाई कर्व है Loanable Funds की, जो कि समेशन है इनका, D H, dishoarding, disinvestment, saving, bank credit, इन सबको मिला के सप्लाई कर्व बन गई। ठीक है, <coughs> सॉरी, तो ये अपवर्ड जा रही है फ्रॉम लेफ्ट टू राइट। इसका मतलब क्या है, सप्लाई ज़्यादा होगी Loanable Funds की at high rate of interest. जितना ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट हाई होगा उतनी ज़्यादा सप्लाई ज़्यादा होगी। D D is a total demand curve for the loanable funds which is the summation of जो भी हमने फैक्टर स्टडी किए। तो ये जो स्लोप है ये लेफ्ट टू राइट आता है, नेगेटिव हो गया ना, लेफ्ट टू राइट आ रहा है। ये क्या कह रहा है कि डिमांड है जो, देखो सबने अपना अपना फ़ायदा देखना है, जो सप्लाई दे रहे हैं, पैसा दे रहे हैं आपको, वो आपको तब प्रोवाइड करेंगे जब रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा होगा, लेने वाला तब लेगा जब रेट ऑफ इंटरेस्ट लो होगा। तो दोनों ने अपना अपना फ़ायदा देखना है। Total demand curve D D and total supply curve S S जहाँ पे इंटरसेक्ट करते हैं पॉइंट ई और O R is the rate of interest. ये दो टाइप्स के हो गए मार्केट रेट। पहला हो गया मार्केट रेट और इक्विलिब्रियम रेट, जो कि डिटरमिन हुआ है total demand for loanable funds, जो कि इक्वल है total supply of loanable funds. तो जो ओ आर है, ओ आर जो हमारा रेट डिटरमिन हुआ है in figure two B is a natural rate, जहाँ पे हमारी सेविंग है इक्वल टू द इन्वेस्टमेंट है। ये देखो, इसको बोल रहे हैं नेचुरल रेट, इसको बोल रहे हैं market rate. Okay, so this was whole about your loanable funds theory. बहुत ही इजी थ्योरी है, फाइव मार्क्स में स्टूडेंट्स ये आपको क्वेश्चन आ सकता है। ओके, हर एक थ्योरी के कुछ ना कुछ क्रिटिसिज्म तो होते ही हैं, कुछ बातें हैं जो रह जाती हैं। <coughs> सॉरी, जैसे क्रिटिसिज्म है जो केन्स और उसके फॉलोअर्स ने किया है, ये कह रहे हैं कि जो कॉन्सेप्ट है होर्डिंग का वो डाउटफुल है। केन्स कहता है कि इस थ्योरी ने एज्यूम किया है कि जो अमाउंट ऑफ होल्डिंग है वो इंक्रीज डिक्रीज की जा सकती है। ये गलत है। रीज़न क्या है? क्वांटिटी तो मनी की इकॉनमी में उतनी रहने वाली है ना, अगर एक पर्सन ज़्यादा होल्ड करेगा तो दूसरे को कम मिलेगा, इनकम तो उतनी हुई ना, अगर एक बंदा अपने पास रख लेगा तो दूसरे को कम मिलेगा, ठीक है। तो ये चीज़ कांस्टेंट रहने वाली है इकॉनमी में। तो केन्स कहता है कि क्वांटिटी है वो रिमेन कांस्टेंट ही रहेगी, इसको आप चेंज इंक्रीज डिक्रीज नहीं कर सकते हो। ओके, इसको भी फर्दर किसी और ने क्रिटिसाइज कर दिया, कह रहे वो चेंजेबल होते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट आ जाती है इंटरमीडिएट। इंटरमीडिएट थ्योरी है ये, क्योंकि इस थ्योरी ने रेट बताया है हमें जो कि डिटरमिन किया गया है by the loanable funds. Loanable funds depend करते हैं इनकम के ऊपर, ठीक है। Loanable funds इनकम के ऊपर, वही सेविंग मेरी तब पॉसिबल है जब मेरी इनकम अच्छी है। जब मेरी इनकम ही अच्छी नहीं है, जब मेरे खर्चे मुश्किल से पूरे हो रहे हैं, तो फिर मैं पैसा कहाँ से सेव करूँ, नहीं कर पाऊँगी। तो जो मेरी इनकम है वो डिपेंड करती है कि मैंने इन्वेस्टमेंट कितनी करके रखी है, लगाया कितना हुआ है, इन्वेस्टमेंट पूरी कितनी हो रही है, वो इन्वेस्टमेंट पे डिपेंड करती है। फर्दर फिर इन्वेस्टमेंट है जो वो पैसा लेके ही लगाना है ना कहीं पे, वो डिपेंड करता है रेट ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर। तो इस तरह से बिना रेट ऑफ इंटरेस्ट जाने हुए हम अपनी इनकम को नहीं जान सकते। Knowing the rate of interest, income can not be known without knowing the rate of interest. जब तक आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं पता तब तक आपको इनकम नहीं पता। तो ये जो सर्कल है ये तो चलता रहेगा, इम्पॉसिबल है इंटरेस्ट के रेट को डिटरमिन करना, ठीक है। क्योंकि ये क्या कह रहे हैं कि आपकी जो सेविंग है वो इनकम पे डिपेंड करती है, इनकम फर्दर इन्वेस्टमेंट पे डिपेंड करती है, इन्वेस्टमेंट किस पे डिपेंड करती है, वो रेट ऑफ इंटरेस्ट पे डिपेंड करती है। तो बेस क्या चाहिए आपको, रेट ऑफ इंटरेस्ट चाहिए, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट तो आप ऐसे जान ही नहीं पाओगे, ठीक है। तो ये इन्होंने इसको इस बेसिस पे क्रिटिसाइज़ किया। नेक्स्ट है synthesis of the different factor. पहली बात तो कह रहे इन्होंने, जिन्होंने क्रिटिसाइज़ किया है ना, कंबाइन कर दिया दोनों फैक्टर्स को, मॉनेटरी फैक्टर को भी और रियल फैक्टर को भी, इंटरेस्ट का रेट डिटरमिन करने के लिए। Both these factors have their own characters, सबके अपने अपने हैं, रियल फैक्टर के अलग है, मॉनेटरी फैक्टर के अलग है। तो influence in the determination of interest should be therefore studied separately. इन दोनों का क्या-क्या इन्फ्लुएंस हो सकता है, दोनों को अलग-अलग ही स्टडी करना चाहिए, दोनों को मिक्स नहीं किया जा सकता है। ओके, अनरियलिस्टिक अजम्पशन है फुल एम्प्लॉयमेंट की, जो कि क्लासिकल थ्योरी ने भी लिया हुआ है, ये अनरियलिस्टिक है, फुल एम्प्लॉयमेंट नहीं है। तो इन्होंने इफेक्ट को इग्नोर किया है, कौन से इफेक्ट को, income, sorry effect of investment on the income. Classical theory की तरह ये थ्योरी ने भी इग्नोर कर दिया, क्योंकि इस थ्योरी के अकॉर्डिंग पीपल सेव करेंगे at high rate of interest, but it is not always correct. High rate of interest पे वो सेव करेंगे ये ज़रूरी नहीं है, ये हर बार नहीं होगा। High rate of interest discourage the investment. जितना ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा, इन्वेस्टमेंट, जिसने पैसा लगाना है वो अपनी डिमांड कम कर देगा।
अगर डिमांड ही नहीं होगी तो फिर सप्लाई के ऊपर कुछ भी नहीं मिलेगा आपको, जितनी मर्जी पैसे की सप्लाई कर लो आप। Fall in investment causes fall in income. अगर हमारी इन्वेस्टमेंट कम होगी तो इनकम भी कम होगी, इनकम कम होगी तो इसका मतलब क्या है, सेविंग भी कम हो गई। ठीक है, तो ये जो थ्योरी है ये हमें बताती है Loanable Funds थ्योरी। तो दो थ्योरीज आपकी हो चुकी है, क्लासिकल थ्योरी और Loanable Funds थ्योरी। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे liquidity preference theory of interest. फिर इसके बाद हमारा ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। BCom students, BCom second semester, first year second semester businessEconomics का आपका सब्जेक्ट है, पीयू चंडीगढ़ से जो कर रहे हैं ये उनके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहने वाले हैं टॉपिक्स। तो इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो अगर अच्छी लगती है तो, नहीं भी अच्छी लगती तो मुझे कमेंट में बताइए ताकि मैं और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट कर सकूँ। कोई भी परफेक्ट नहीं होता है, गलती किसी न किसी से हो जाती है। आपके सुजेशंस, आपकी फीडबैक ऑलवेज वेलकम रहेगी। ठीक है, thank you so much students. Channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में।